दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, पवित्र महिलाओं की होती है ये एक खास पहचान। वो कौन सी खास पहचान है जो महिलाओं को पवित्र बनाती है? दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बाद में आप ये सब करना भूल जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, मनुष्य के चरित्र का निर्माण संस्कारों के आधार पर होता है। मनुष्य जिस प्रकार के संस्कार संचय करता है, उसी प्रकार उसका चरित्र ढलता रहता है। दोस्तों, अपने चरित्र का निर्माण करने के लिए मनुष्य को अपने संस्कार का निर्माण करना चाहिए। दोस्तों, भारत में महिलाओं को देवी का दर्जा दिया जाता है। वैसे तो प्रकृति ने स्त्री के भीतर कोमलता, सौम्यता और ममतत्व के भाव कूट कूट कर भरे हैं और अधिकतर महिलाओं में ये भावना होती भी है। दोस्तों, इस संसार में अलग अलग प्रकार के लोग रहते हैं। हर किसी का स्वभाव बहुत भिन्न भिन्न होता है। दोस्तों, खासकर महिलाओं का, जब पुरुष अपना जीवन साथी चुनता है तो वह सर्वगुण संपन्न लड़की चाहता है, जिसमें विशेष कर कि वो भाग्यशाली हो। लेकिन जिस तरह हाथों की पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती हैं, वैसे ही सारी महिलाएं भी एक जैसी नहीं होती हैं। ऐसे में जरूरी हो जाता है कि पता कैसा लगाया जाए कि कौन सी महिला चरित्रहीन है और कौन सी महिला पवित्र। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको महिलाओं के कुछ लक्षण बताने जा रहे हैं जो आपको एक पवित्र और अच्छी महिला की पहचान करने में मदद करेंगे। तो दोस्तों, आइए जानते हैं वो कौन से लक्षण हैं जो एक महिला को पवित्र बनाते हैं। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिन महिलाओं के ओंठों के ऊपर हल्का बाल होता है, ऐसी महिलाएं अच्छे गुण वाली होती हैं। दोस्तों, ऐसी महिलाएं धर्म, कर्म और दान पुण्य करने में ज्यादा विश्वास रखती हैं। ऐसी महिलाएं अपनी पति के लिए बेहद ही भाग्यशाली साबित होती हैं और ऐसी महिलाएं अपने पति के लिए पवित्र कहलाती हैं। दोस्तों, जिन लड़कियों के माथे पर तिल होता है, ऐसी लड़कियां भी अपनी पति के लिए बेहद भाग्यशाली होती हैं। ये अपने पति का पूरा ख्याल रखती हैं और उनसे बेहद प्यार करती हैं और खुद भी ये आत्मनिर्भर रहती हैं। दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिन लड़कियों के शरीर पर हल्के हल्के बाल होते हैं, ऐसी लड़कियों का दामन बहुत ही पवित्र माना जाता है। ऐसी लड़कियों में माता सीता के गुण विराजमान होते हैं। ये अपने घर परिवार को हमेशा ही खुश रखती हैं। इनकी वजह से इनके परिवार का नाम रोशन होता है।
दोस्तों, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिन लड़कियों की भौएं पतली होती हैं, ऐसी लड़कियां अपने पति के लिए पूर्ण रूप से समर्पित रहती हैं। दोस्तों, हर सुख दुख में वो अपने पति का साथ देती हैं। इनका दिल बहुत बड़ा होता है और ये बेहद ही संस्कारी होती हैं और पूजा पाठ, धर्म कर्म पर अत्यधिक विश्वास करती हैं। ऐसी लड़कियां और महिलाएं अपनी पति के लिए बहुत ही भाग्यशाली साबित होती हैं। ऐसी ही महिलाओं को सामुद्रिक शास्त्र में पवित्र कहा जाता है। तो दोस्तों, ये थे पवित्र महिलाओं के कुछ खास लक्षण जो वीडियो के माध्यम से हमने आपके साथ शेयर किए। दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक आप रहिए स्टे मोटिवेट, स्टे फेयरलेस। जय हिंद।